चलिए क्वेश्चन नंबर आ रहा ग्यारह। <laughs> बहुत ही मज़ेदार क्वेश्चन है क्योंकि ये फिर से इस, इससे रिलेटेड ही एक एग्जांपल हमने किया था जब चैप्टर चल रहा था तभी। तो ये वाला भी जैसे कि मैंने बताया था, ये ट्रायल और एरर से ही सॉल्व किया जा सकता है। इसका कोई स्पेसिफिक फॉर्मूला नहीं है कि जिसको आपने सारी वैल्यूज डाल दी और आपको डायरेक्टली आंसर मिल गया। ये ट्रायल एंड एरर करते जाओ करते जाओ तब जाके आपको आंसर मिलेगा। तो question is show how you would connect three resistors. पूछ रहे हैं कि तीन resistors को आप किस तरीके से अरेंज करोगे सीरीज या पैरेलल में, जिसकी वजह से ईच ऑफ रेजिस्टेंस, जो हर एक रेजिस्टेंस 6 ओम का है ना उससे ज्यादा, 6 ओम के तीन resistors आपके पास है, रेजिस्टेंस है, so that the combination has a resistance, जिसकी वजह से उसको आप ऐसे अरेंज करो जिसकी वजह से सर्किट का कंबाइंड रेजिस्टेंस पहला 9 ओम्स हो, दूसरा 4 ओम्स हो। अभी ये चीज हमें पता है कि सीरीज में जब आप रेजिस्टेंस को एक के साथ एक के साथ एक कनेक्ट करते हो तो उनका सीधा एडिशन हो जाता है। फॉर एग्जांपल तीनों रेजिस्टेंस को मैं सीरीज में कनेक्ट करूँ तो 6 6 12 और 6 18 हो जाएंगे, जो ये दोनों से ज्यादा है। तो मतलब तीनों रेजिस्टेंस को हम सीरीज में कनेक्ट नहीं कर सकते। दूसरी बात है तीनों को पैरेलल में कनेक्ट कर दो, तो पैरेलल में कनेक्ट करेंगे तो हमें पता है कि पैरेलल में कनेक्शन करने की वजह से इक्विवेलेंस रेजिस्टेंस हर इंडिविजुअल रेजिस्टेंस से भी कम होता है। तो यहाँ पे तीनों 6 के हैं तो फाइनल आंसर 6 से कम आएगा। तो यहाँ पे 6 से कम 4 है तो that could be a chance कि भाई पैरेलल में कनेक्ट करने से शायद हो जाए। तो इसको हम ध्यान में रखते हैं। सबसे पहले हमें चाहिए 9 ओम्स। तो 9 ओम्स के लिए हम ये चीज़ कर सकते हैं कि भाई 9 ओम है वो 6 से तो ज़्यादा है, मतलब एक तो सीरीज में लगेगा, तो आप 6 को पहले सीरीज में कर लो, बाकी 6 और 6 को पैरेलल में कनेक्ट कर लो और उसके साथ इसको सीरीज में कनेक्ट कर लो। अभी ये सारी चीज़ें मैं इस तरीके से बोल रहा हूँ, ये ट्रायल एंड एरर ही है। आपको पेन और पेपर लेके पूरा पहले ट्राई करना पड़ेगा कि चलो 6 मैंने यहाँ पे डाला, बाद में यहाँ से यहाँ डाला तो ये ऐड हो जाता है, ये बाद में वन अपॉन हो जाता है, इससे पूरा फाइनल आंसर ये आता है। घड़ी घड़ी इसको प्रैक्टिस करोगे तभी जाके आप मोर एक्यूरेट होते जाओगे आंसर को लेके। <clears throat> तो सबसे पहला केस 9 ओम्स को लेके सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे सीधी सर्किट, जैसे कि मैंने बताया 6 ओम को आप सीरीज में ले लो, क्यों? क्योंकि 6 प्लस हमें कुछ चाहिए और यहाँ पे 6 और 6 है तो one upon six, one upon six, तो 6 हो गया बेस हमारा सेम, 6 और 6 और ऊपर 1 प्लस 1 तो टू अपॉन सिक्स तो हो जाएगा one upon three, one upon three पूरा रेसिप्रोकल हो गया तो फिर से हो जाएगा 3, ये पूरा कंबाइंड हो जाएगा 3 और ये हो गया 6 क्योंकि ये दोनों सीरीज में है और 6 प्लस 3 हो जाएगा 9। तो ये पूरी सर्किट सॉल्व हो गई। अभी इसको लिखना कैसे है, Here R1 is equal to R2 is equal to R3 is equal to 6 ohm. तीनों रेजिस्टेंस 6 ओम्स के ही हैं। The combination has a resistance of 1 9 ohm. सबसे पहले हमें कंबाइंड करके 9 ओम रेजिस्टेंस बनाना है। So when we connect R1 in series with the parallel combination of R2 and R3 as shown in figure, जैसे हम R1 को यहाँ पे देखो, ये लोग कितने स्मार्ट हैं, इन्होंने सीधा ही आंसर लिख दिया। वो बोल रहे हैं आप रट्टा मारो, बट मैं <laughs> ये नहीं बोल रहा हूँ, मैं चाहता हूँ कि आप ट्राई करते रहो, तीनों रेजिस्टर्स के साथ खेलो, एक को पैरेलल में, दो को पैरेलल में, बाद में दो को सीरीज में, एक को बाद में उन दोनों के पैरेलल में, ऐसे करते जाओगे ना तो बहुत मजा आता है, नॉलेज काफी बढ़ जाता है। So the equivalent resistance is, तो ये इन ये दोनों का इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस तो वन अपॉन सिक्स और वन अपॉन सिक्स यहाँ पे जैसे दिखाया है, one upon R two plus one upon R three. यहाँ पे आप one upon six direct value डाल के सॉल्व करना चाहो तो भी इशू नहीं है। इन लोगों ने एक स्टेप अहेड लेके गए हैं, are to को ऊपर लेके गए, आर थ्री को ऊपर लेके गए, और ये हो गया मल्टीप्लीकेशन, और R two plus R three यहाँ पे हो गया, और यहाँ पे R one as it is. तो यहाँ पे छः, ये हो गया छः इंटू छः छत्तीस, छः और छः बारह, ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स, तो six plus three is equal to nine. यहाँ पे ये कैलकुलेशन तो सेकेंडरी है, प्राइमरी ये सर्किट आपने सॉल्व कर दिया तो इट इज मेन अचीवमेंट। तो इस तरीके से आप नाइन ओम्स बना सकते हो। अभी आ गया चार ओम्स, चार ओम्स छः ओम से कम है, तो यहाँ पे पैरेलल कनेक्शन हमें बढ़ाने पड़ेंगे। कैसे बढ़ा सकते हैं? तो मैं ये सोचता हूँ कि दो रेजिस्टेंस को आप लगा दो सीरीज में, तो छः और छः हो जाएंगे बारह, और उनके साथ छः रेजिस्टेंस को तीसरे रेजिस्टेंस को लगा दो पैरेलल में, तो one upon twelve plus one upon six उस तरीके से हो जाएगा, शायद हो जाएगा फोर ओम्स आ जाएगा। तो देखते हैं, हाँ <coughs> रेजिस्टेंस वन है सिक्स ओम्स, रेजिस्टेंस टू है सिक्स ओम्स, छः और छः हो गया बारह, और यहाँ पे इन दोनों के पैरेलल तीसरा रेजिस्टेंस छः लगा दो, तो एक अपॉन बारह प्लस एक अपॉन छः, एलसीएम ले लोगे तो तीन अपॉन बारह हो जाएगा, तो थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व और वन अपॉन फोर हो गया और वो इन्वर्स हो गया, तो फोर ओम्स डायरेक्टली हमारा आंसर आ गया। ये बोलने में जितना सीधा है उतना सीधा है नहीं, ये ट्रायल और एरर से ही होगा। तो आपको ही it is totally your responsibility कि आप अलग-अलग कनेक्शन खुद से कोशिश करें। The combination has a resistance of 4 ohm, 4 ohm का रेजिस्टेंस है। When we connect a series combination R1 and R2, इन लोगों ने सीधा डायरेक्ट दे दिया कि भाई बच्चे को तो सीधा दे दो, वो खुद से सोच नहीं पाएंगे, but I have a trust in you कि आप खुद से ये चीज़ें कोशिश करोगे, आलस में नहीं जाओगे। इन द इक्विवेलेंट रेजिस्टेंसेस, तो इसका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस हो जाएगा ये, ये आप देखिए इनके इक्वलेंट इन लोगों ने डायरेक्ट इसका एडिशन कर दिया छः छः बारह, और इसको नाम दे दिया है आर एस, देख रहे हो, और यहाँ पे R three as it is रख दिया है। तो ये हो जाएगा आर एस ऊपर चला गया, आर थ्री ऊपर चला गया, नीचे R S plus R three, twelve into six, twelve plus six, twelve into six is seventy two, twelve plus six is eighteen, eighteen four ज़ा सेवेंटी टू, तो फोर ओम्स यहाँ पे हो गया। और इसी के साथ हमारा ये प्रॉब्लम भी हो गया ख़त्म। इससे रिलेटेड एग्जाम्पल है, वो एग्जाम्पल का नंबर मैं भूल गया हूँ, बट एनी हाउ ऐसे बहुत सारे प्रॉब्लम्स आप करो ना तो बेटर है, टाइम लेके करो। So now we are moving for a question number twelve.